चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे को दबाना ना भूले। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में जरूर बताएं। वारानसी के कमच्छा स्थित बतुप भैरो मंदिर में। रविवार को बाबा का भव्य हरियाली श्रिंगार किया गया। जलविहार की ज्हांकी भी सजाई गई। बाबा के नयनाभिराम दर्शन के लिए भक्तों की लंबी का तार लगी रही। दिव्य नयनाभिराम उजन का दौर अनवरत देर रात्री तक जारी रहा। इस वर्ष महादेव ने रजत सिंगहासन पर विराजमान होकर अपने बालस्वरूप दर्शन भक्तों को दिया। सुबह पांच बजे बाबा का पंचामृत स्नान के बाद मंगला आरती हुई। इसी के साथ मंदिर का पच श्रद्धालूओं के लिए खोल दिया गया। मंदिर परिसर के बाहर गुफा रूपी मार्ग बनाया गया था। जहां की सजजा, पक्षी, साथ आदी जीवनतता का एहसास करा रहे थे। तो वहीं गुफा रूपी मुख्यद्वार से ही श्रद्धालूओं को अलोकिक आनंद प्राप्त हो रहा था। कामिनी की पत्तियों, अशोक की पत्तियों, बेला, गेंदे की माला, फल। गुलाब के फूल की माला द्वारा गर्द ग्रिह, मंदिर परिसर एवं आसपास सुन्दर सजावट की गई थी। बाबा के अलोकिक बालस्वरूप के दर्शन के ल रम्व कतार लगी रही। रात नौ बजे बाबा की महा आर्ती हुई और इस दौरान एक हजार आठ बक्ती वाले दीपदान एवं सवा किलो कपूर से महा आर्ती किया गया। महा आर्ती के दौरान इक्यावन भक्त दमरू बजाए गए, जिसके बाद पूरा मंदिर हर हर महा देव के नारों से गूंज उठा। बाद दिसके बाद के देडियर खारा आरक है। झाल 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 झाल